ओम नमः शक्ति शिवाय। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये कुछ पेंडेंट हैं और मैं ये पेंडेंट स्पेशली बनाती हूँ किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उसी प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्रों को अभिमंत्रित करके। तो अगर आपकी कोई खास प्रॉब्लम है जो सॉल्व नहीं हो पा रही है और आपको ये पेंडेंट चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टेक्ट करके ये पेंडेंट ले सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम पहले से बताएंगे अगर, तो फिर मैं उस प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्र से अभिमंत्रित करके ये पेंडेंट दूंगी। तो इससे हेल्प ज़रूर मिलती है, इससे प्रॉब्लम सॉल्व ज़रूर होती है, आपको रिलीफ ज़रूर मिलती है। जो भी आपकी जिस भी तरीके की प्रॉब्लम होती है उसी उसी प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्र से अभिमंत्रित करके मैं ये पेंडेंट बनाती हूँ और जिसको भी ये मिलते हैं उनकी प्रॉब्लम ज़रूर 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 सॉल्व हुई है। अगर आपको नीड है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ये पेंडेंट मंगा सकते हैं। ये आपकी लाइफ में काफ़ी काफ़ी पॉजिटिविटी ला देंगे। जो आपकी विश होगी वो ज़रूर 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 पूरी होगी। चलिए अब मैं वीडियो शुरू करती हूँ। व्यूअर्स प्लीज़ गाइड कीजिए कि मेरे व्यूअर्स जिसके लिए भी वीडियो देख रहे हैं वो अभी मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या फील कर रहे हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिए कि मेरे व्यूअर्स जिसके लिए भी वीडियो देख रहे हैं उनके मेरे व्यूअर्स के लिए करंट थॉट्स एंड फीलिंग्स क्या हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए, प्लीज़ प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए यूनिवर्स, प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए यूनिवर्स कि मेरे व्यूअर्स जिसके लिए भी ये वीडियो देख रहे हैं उनके मेरे व्यूअर्स के लिए करंट थॉट्स एंड फीलिंग्स क्या हैं। तो यहाँ पे कार्ड है आपके लिए, आपके पर्सन के लिए, devil and two of wands, next tower and next card है यहाँ पे three of pentacles, next four of pentacles. Clarification लूंगी, यूनिवर्स प्लीज क्लैरिफाई कीजिए। डेविल क्यों दिया है आपने? डेविल क्लैरिफाई कीजिए please. Devil, ace of cups, two of wands clarify कीजिए please, king of wands, tower clarify कीजिए please, the empress and three of pentacles clarify कीजिए, page of wands, four of pentacles clarify कीजिए please, four of pentacles, seven of swords and seven of swords clarify कीजिए please, seven of swords, seven of swords, seven of cups and seven of cups भी क्लैरिफाई कीजिए please, king of pentacles. Bottom of the deck यहाँ पे है three of wands and the world. चलिए मैं कार्ड आपको शो कर रही हूँ अभी। देखिए अगर आपको थ्री की सिंक्रोनिसिटी हो रही है या फिर सेवन की सिंक्रोनिसिटी हो रही है तो फिर ये वीडियो आपके लिए है, इसमें आपके लिए कोई ना कोई मैसेज ज़रूर है।
यहाँ पे फर्स्ट कार्ड देखिए क्या था। फर्स्ट कार्ड है यहाँ पे डेविल, यानी आपके पर्सन जिस भी निगेटिव एनर्जी से गुजर रहे थे, जो भी उनके इश्यूज थे, अगर लस्ट की एनर्जी भी उनकी थी तो वो लस्ट की एनर्जी भी डिवाइन ने हील की है। डिवाइन इंटरवेंशन की वजह से, ईश्वर की कृपा की वजह से आपके पर्सन की, चाहे इन पे स्पेल किया गया हो, चाहे ब्लैक मैजिक किया गया हो, या फिर ये इन लस्ट इशू जो इनका था, काम क्रोध लोभ मोह, जो भी इनके इश्यूज थे वो डिवाइन ने क्लियर कर दिए हैं। ईश्वर की कृपा बरस गई है आपके पर्सन को, हर आपके पर्सन का हर ब्लॉकेज रिलीज किया है डिवाइन ने और एक एक न्यू एनर्जी में ला रहे हैं। इलेवन इलेवन पोर्टल आने वाला है। आपके पर्सन बहुत बहुत पॉजिटिव वे में ट्रांसफॉर्म होके आ रहे हैं। बहुत सारी इनकी इनकी बहुत सारे, लगभग मुझे ऐसा लग रहा है कि सारे के सारे इश्यूज जहाँ पे भी स्टक थे ये, जिस जो भी एनर्जीज इन्हें, इनको, इनका कोई एडिक्शन भी अगर था तो वो एडिक्शन भी रिलीज हो रहा है, हो रहा नहीं, हो चुका है। ये मैं क्या कहूँ, ये कम्प्लीटली हील होते हुए मुझे फील हो रहे हैं। ये स्पिरिचुअल पाथ पे आ गए हैं, ये भक्ति करने लगे हैं और भक्ति का मतलब भक्ति भी कर रहे हैं और अब ये ट्रू लव को प्रायोरिटी देते हैं। जो इनसे सच्ची भावना से जुड़ता है उसकी तो ये मदद कर देते हैं, और जो दिमाग चलाता है, जो अपना दिमाग मतलब होशियारी इनके साथ, इनके सामने कुछ और मन में कुछ करता है, ऐसे लोगों को ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते हैं। अभी तक तो ये था कि ये सोचते थे कि बस मैं, मेरे द्वारा किसी का नुकसान ना हो, कोई मुझे नु-, मेरा नुकसान कर जाए तो चलेगा, लेकिन अब नहीं चलेगा। अब इनकी ये एनर्जी है कि मैं जब किसी का नुकसान नहीं करता, नहीं करती तो किसी को राइट नहीं है कि वो मुझे ज़रा सा भी हर्ट करे। अब ये बिल्कुल सही करे, इसी को बैलेंस बनाना कहते हैं कि आप किसी को नुकसान नहीं कर रहे तो कोई दूसरा भी तो आपको परेशान नहीं करना चाहिए। आप तो किसी को परेशान नहीं कर रहे हो, दूसरा आपको रुलाया जा रहा, रुलाया जा रहा, तो ये, ये कौन सा बैलेंस हुआ? ये बात इनको आप समझ आई है। तो ये, ये लर्निंग डिवाइन ने दी है, ये ये लर्न, ये चैप्टर इनको लर्न करना था तो डिवाइन ने लर्न करा दिया कि बेटा ऐसे नहीं जिंदगी चलती है, जिंदगी में बैलेंस बनाना पड़ता है। जो तुम्हारे साथ गलत कर रहा है उसके अगेंस्ट खड़ा होना पड़ता है, क्योंकि जो तुम्हारे साथ गलत कर रहा है कल वो किसी और के साथ गलत करेगा, वो फिर तीसरे के साथ गलत, फिर चौथे के साथ, वो हर किसी के साथ गलत ही करता रहेगा। तो किसी को तो एक्शन लेना होगा उसके अगेन, अगेंस्ट, किसी को तो उसको रोकना होगा। मान लीजिए कि असुरों की सेना चली आ रही, जीतती हुई चली आ रही, तो किसी को तो उसके अगेंस्ट खड़ा होना होगा, किसी को तो उस असुर सेना को रोकना होगा। तो ये बात आपको समझ आई कि आपके पर्सन को समझ आई कि ये मीडियम तो मुझे ही बनना है, कि कहीं तो मुझे इस निगेटिविटी को, को पे बैरियर क्रिएट करना है। इसलिए आपके पर्सन को डिवाइन ने उन सारी निगेटिव एनर्जी से निकाला है, उनको लर्निंग मिल चुकी है। टू ऑफ वेंट्स, यानी आप दोनों के बीच में अगर कोई पर्सन भी था या फैमिली इश्यूज थे, कुछ भी था, कोई सेकंड ऑप्शन जो था उस सेकंड ऑप्शन को इन्होंने छोड़ा है, इन्होंने आपको चूज़ किया है। अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस में हैं तो ये ट्रैवल करके आपसे मिलेंगे आके। ओवरऑल ये आपसे मिलेंगे ज़रूर। इन्होंने डिसाइड कर लिया है, ये डिसीज़न ले चुके हैं आपकी तरफ आने का और आपके लिए डिसीजन लेने का डिसीजन ले चुके हैं। अभी तक ये यही डिसाइड नहीं कर पाए थे कि क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन अब ये डिसाइड कर चुके हैं कि इन्हें आपके फेवर में डिसीजन लेना है, इन्हें आपसे एक विजिट करनी है, इन्हें आपसे मिलना है, ये ये डिसाइड कर चुके हैं। और इस तरीके से डिसाइड किया है इन्होंने कि उसके लिए जो इन्होंने आपसे आपसे यूनियन में आने के लिए जो डिसाइड किया है ना, उसके लिए इन्हें जो ख़त्म करना पड़े उसको ख़त्म कर दें। ख़त्म करने का मीनिंग है जो साइकिल ख़त्म करनी पड़े, जो एनर्जी बेस्ड जो चीज़ें होती हैं वो चाहे कोई भी पैटर्न हो उसको ख़त्म करना पड़ेगा तो वो ख़त्म कर देंगे। लोग अगर होंगे, रिश्ते अगर तोड़ने पड़े तो इनको तो रिश्ते तोड़ने से ये बाज नहीं आएंगे, ये तोड़ देंगे वो रिश्ते जिन रिश्तों की वजह से ये आपकी तरफ नहीं आ पा रहे। इनके लिए आप इनकी इम्प्रेस हो। देखिए आप इनकी इम्प्रेस हो, ये इन्हें ये एहसास है कि आपसे यूनियन में आए बगैर इन्हें सुकून नहीं मिलना है, सुकून इनका आप ही हो। और मुझे यहाँ स्ट्रॉन्ग यूनियन की एनर्जी फील हो रही है। ये आपको आपको ये हर पल याद करते हैं। यहाँ पे प्लस का साइन भी है। इन्हें ये लगता है कि जब आपसे ये कनेक्ट हो जाएंगे, आप इनकी ज़िंदगी में वापस आ जाओगे ना, तो इनकी जो प्रॉस्पेरिटी है, इनकी जो हैप्पीनेस है, इनकी लाइफ में जो इनकी लाइफ में जो गुड लक है इनका ना, वो कई गुना मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये इनकी एनर्जी है। आपके बारे में ऐसा सोचते हैं कि आपको इतना एडमायर करने लगे हैं ये, इन प्रेजेंट ये आपको एडमायर कर रहे हैं। अगर आप अपने पर्सन की अच्छाइयाँ सोच रहे हो, आपको ये लग रहा है कि मेरे पर्सन में कितना भी ख़राब हो ये अच्छाई तो थी ना, तो आप ये भी नोटिस कर रहे होंगे कि आपको अपने पर्सन की इस टाइम पे बुराइयाँ याद नहीं आ रही हैं। आपका ध्यान जब भी जा रहा है तो उनकी अच्छाइयों की तरफ जा रहा है। उनकी अच्छाइयों की तरफ ध्यान ध्यान क्यों जा रहा है? आपका नहीं जा रहा है, आप तो अपने काम में जुटे हुए हो। ध्यान उनका है आपकी अच्छाइयों पे, वो एनर्जी आप रिसीव कर रहे हो, वो वो थॉट्स आप पिक कर रहे हो, ये आपको एडमायर कर रहे हैं। और आपको लगता है कि आजकल आप इन्हें बहुत एडमायर कर रहे हो, आप नहीं कर रहे इनको एडमायर, ये आपको एडमायर कर रहे हैं, वो एनर्जी आप पिक कर रहे हो। इसलिए आपकी तरफ आने के लिए इन्हें जो छोड़ना पड़ा वो छोड़ देंगे ये। यहाँ पे नेक्स्ट कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स। देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स और उसका clarification ace of sorry page of page of wands. यानी कोई आ, हो सकता है कि कोई गुरुदेव, कोई स्पिरिचुअल पर्सन या कोई मीडिएटर आप दोनों के बीच में एक न्यू, न्यू बिगनिंग करा सकता है। गुरुदेव का मीनिंग ये है कि हो सकता है आप लोग स्पिरिचुअल पाथ पे हों, स्पिरिचुअलिटी को फॉलो करते होंगे, तो जहाँ जिस तरीके जिनको गुरु आप मानते होंगे उन्हीं को ये गुरु मानते होंगे। आप जहाँ के सत्संग जिन जिन संत को जिन कथावाचक को सुनना आप पसंद करते होंगे उनको ये भी करते होंगे। आप दोनों आपस में पहले सुना करते होंगे। जो भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस थी, कुछ तो ऐसी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं जो आपके और इनके बीच में कॉमन हैं, दोनों वो क्या करते थे, तो वो जो कॉमन स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं वो मीडियम बनेगी आपके रिश्ते में एक नई शुरुआत करने के लिए। सेकंड ये भी है, किसी किसी की लाइफ में, किसी किसी व्यूअर के, आप दोनों के बीच में कोई म्यूचुअल फ्रेंड आ जाएगा, कोई म्यूचुअल फ्रेंड आके न्यू बिगनिंग कराएगा आपके रिश्ते में। और यानी न्यू बिगनिंग का मीनिंग है आपको अगर इनकी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है तो कोई डिवाइन कोई म्यूचुअल फ्रेंड लाएंगे जो आपको इनकी इन्फॉर्मेशन देगा, इनकी इन्फॉर्मेशन आप उनको दे, आपकी इन्फॉर्मेशन उनको देगा। तो इस तरह से ये जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आप दोनों एक, आप दोनों एक दूसरे के लिए पॉजिटिव हो तो जो पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन मिलेंगी तो रिश्ता पॉजिटिविटी की तरफ ही जाएगा। तो न्यू ग्रोथ होते हुए मुझे दिख रही है, एक, एक यानी ऐसी ग्रोथ, मतलब एक बीज में से नया पौधा निकलना, new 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 sprouting यानी अंकुरण होते हुए मुझे यहाँ दिख रहा है आपके रिश्ते में। नहीं, अंकुरण किसका? खुशियों का। इस रिश्ते में खुशियों का अंकुरण, इसको इस रिश्ते में हर दिन एक नई खुशी आ जाए, आपको फिर से फिर से ये खुश देखना चाहते हैं। बहुत टाइम हो गया आपको देखे हुए, अब ये आपको आपका हंसता मुस्कुराता चेहरा देखना चाहते हैं, आपकी हंसी सुनना चाहते हैं। तो इसीलिए ये नई शुरुआत करने वाले हैं इस रिश्ते में। और ये नई शुरुआत किसी भी तरीके से, अगर आप अपने आप किसी आप किसी को गुरु मानते हो, गुरुदेव से मांग रहे हो, तो आपके गुरुदेव इनको आपकी ज़िंदगी में ला रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप गुरुदेव से इनको मांग रहे हो, आपके इनकी पूजा पद्धति में कोई कोई चीज़ सिमिलर है, यानी आपके इनके इष्ट एक हैं या आपके इनके गुरुदेव एक हैं, तो वही मीडियम बन रहे हैं आप दोनों के साथ आने के। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पे था four of pentacles, seven of swords and seven of cups. देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स यानी ये कुछ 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 सेविंग इन्होंने करी है, और वो सेविंग क्यों करी है इन्होंने, इन्हें वो जो जो भी सेविंग की है उससे इनको आपको कुछ बेनिफिट पहुंचाना है। कोई गिफ्ट आपके लिए हो सकता है लिया हो, या इन्होंने कुछ डिसीजन ऐसा लिया कि ये तो मैं अपने पर्सन के साथ करूंगा, मैं अपने पर्सन के साथ मिलकर ऐसा काम करूंगा। ये मुझे ऐसा फील हो रहा है कि इन्होंने ऐसा ऐसा इन्होंने डिसाइड किया है, आने वाले टाइम में ये ऐसा ही कुछ करेंगे। ये हो सकता है आपके साथ कुछ सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने की कोशिश करें। और यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स, थोड़ा सा ये लॉजिकल होने की कोशिश करेंगे। आप जब भी ये आपसे आपकी विजिट होती है, इनसे आपकी बात होती है, तो आप ज़्यादा इनको कहते हैं कुरेदने की कोशिश ना करें कि तुमने ऐसा क्यों नहीं किया था, तुमने ऐसा क्यों नहीं बोला था, उस दिन ऐसा हुआ था ना तो तब तुमने ऐसा बोला था, तब तो ऐसा था नहीं। तो ये सारी चीज़ें, ये इतना ज़्यादा बाल की खाल नहीं निकालनी है आपको इनसे, ये ध्यान रखना है आपको, क्योंकि अगर आप ज़्यादा बाल की खाल निकालेंगे तो फिर इन्हें ये लगेगा कि आप तो अभी भी वैसे की वैसे हो, आपने तो अपने आप में बिल्कुल चेंज नहीं किया, आपने खुद में चेंज लाया है, इसीलिए डिवाइन इनको आपका, आपके घर का पता बता रहे हैं, इसीलिए डिवाइन इनको आपका रास्ता दिखा रहे हैं कि जाओ इसकी तरफ। और अगर आपने फिर बाल की खाल निकाली जब इन्होंने आपसे बात की, तो फिर ये फिर उसी कंफ्यूजन में चले जाएंगे कि मैं तो क्या समझा था और क्या हो गया, ये पर्सन अभी भी वैसे ही है, अभी भी उतना ही आर्ग्यूमेंट करने वाला है। तो आपको आर्ग्यूमेंट में नहीं पड़ना है इनसे। और देखिए आपके साथ कोई तो सोर्स ऑफ इनकम मुझे इनका फील हो रहा है, ये इनके आने से आपकी लाइफ में अबंडेंस ज़रूर आएगी। हो सकता है आप में से कोई व्यूअर हैं जिन आप अगर ये अगर आपको लग रहा है कि ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में वापस नहीं आ सकता, तो आप वैसे मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे, लेकिन जब तक नहीं आ रहे हैं, आप कोई बिजनेस अगर कर रहे हो या कुछ सोशल मीडिया पे कुछ कर रहे हो, तो कोशिश ऐसे करिएगा कि इनके नाम के कुछ लेटर्स आप या डीओबी के कुछ डिजिट आप अपने उस जो भी आप, आप टाइटल दें अपने जॉब को, अपने बिजनेस को, या फिर सोशल मीडिया पे जो भी आपकी, आपकी प्रोफाइल होती है, इनके इनिशियल को, इनके डीओबी को आप अपने साथ इन्वॉल्व करें। ऐसा नहीं है कि केवल इन्हीं का लिख दिया, अपने साथ अपने नेम के साथ इनकी डीओबी या अपने नाम के साथ इनका नाम, या अपने डीओबी के साथ में इनका नाम या इनकी डीओबी, इस तरीके से यूनाइटेड करके आप करें तो उस काम में आपको ग्रोथ मिलेगी, क्योंकि इनके आने से आपकी ग्रोथ हो रही है, इनके आने से आपकी, आपकी, आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रही है, इस मतलब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में आ रही है इनके आने से। तो ये जब तक नहीं आ रहे हैं तब तक के लिए आप इनके नाम का इस्तेमाल तो कर ही सकते हैं, इनका नाम को तो यूटिलाइज कर ही सकते हैं। ये आपके लिए फाइनेंशियली ये बहुत आपके लिए लकी हैं। आप इनके नाम को यूटिलाइज करें, आप इन, चाहे इनिशियल ले लीजिए, चाहे इनकी डीओबी का कोई डिजिट ले लीजिए, और उसे अपने नाम के साथ रखना है, ये ध्यान रखना है आपको। ऐसा नहीं कि आप केवल इनका ही लिख दें, अपने नाम के साथ। मैंने बोल दिया आपको, एग्जाम्पल बता दिया कि कैसे कैसे आपको ऐड करना है। बॉटम ऑफ द डेक यहाँ पे थ्री ऑफ वैंड्स और next bottom of the deck the world. Three of wands, यहाँ पे अगेन थ्री की एनर्जी है, गुरुदेव की एनर्जी बार बार आ रही है, बार बार गुरुदेव की एनर्जी आ रही है। कोई गाइड मिलेगा, हो सकता है ये किसी से गाइडेंस भी ले रहे हो कि मेरा ये रिश्ता खराब, काउंसलिंग लेते हैं ना कुछ लोग, तो हो सकता है ये किसी से काउंसलिंग ले रहे हो कि मेरा ये रिश्ता खराब हो गया हो गया है और इस वजह से हुआ था, मैंने ये गलती की थी, मेरे पर्सन ने ऐसा कर दिया था, इन सारी बातों की वजह से मेरा रिश्ता खराब हो गया था, अब बताओ मैं क्या करूँ, <laughs> अब मैं कैसे क्या करूँ, कैसे रिश्ते को संभालूँ। किसी से गाइडेंस भी ले रहे हैं, और जो भी इनको गाइड कर रहा है, जो भी ये थ्री की जो एनर्जी आ रही है, जो चाहे मैं मेंटोर बोलूँ, चाहे काउंसलर बोलूँ, या गुरुदेव बोलूँ, या कोई कथावाचक, कोई मीडिएटर, कोई म्यूचुअल फंड, जो भी मैं बोलूँ यहाँ पे, ये एनर्जी में बोलूँ, ये जो भी है, ये अभी जो करंट सिचुएशन आपकी चल रही है ना, करंट जो सिचुएशन आप दोनों के बीच में सेपरेशन है या ऑन एंड ऑफ है, इसको कम्प्लीटली ख़त्म करेगा और कम्प्लीटली यूनियन की ओर ले जाएगा। ये जो भी एनर्जी, ये थर्ड जो भी एनर्जी जो मीडिएटर बन रहा है आप, आप दोनों के बीच में, आप दोनों आप दोनों को यूनियन में लाने में ये पूरी हेल्प करेगा। ये ये सही इंटेंशन से आपको मिल रहा है, आप आप दोनों के बीच में आ रहा है। और अगर कोई थर्ड पर्सन ऐसा भी होगा जिसको आप लोगों का का यूनियन पसंद नहीं होगा तो उसका इन्फ्लुएंस नहीं रहेगा। वो वो फिजिकल वर्ल्ड में भले ही रहे लेकिन उसकी एनर्जी इन्फ्लुएंस नहीं कर पाएगी आपके यूनियन को, क्योंकि गुरुदेव आपके साथ हैं। आप अपने गुरुदेव को मानते हैं, गुरुदेव की शरण में गए हैं, आपके गुरुदेव हैं तो ज़रूर मानते होंगे आप। तो आप अपने गुरुदेव से प्रे कीजिएगा, उनसे कनेक्टेड रहिए। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपका यूनियन आपके गुरुदेव कराएंगे, अपने आपके गुरुदेव की ब्लेसिंग से आपका यूनियन होगा। तो अपने गुरुदेव से प्रे करते रहिए। आपके गुरुदेव आपके सेपरेशन की ये जो साइकिल है, द वर्ल्ड सेपरेशन की ये साइकिल कंप्लीट करवा रहे हैं। ये जो राधा रानी को जो श्राप लगा था कि सौ साल तक आप लोग अलग रहोगे, राधा रानी कान्हा जी को इनकी लीलावश जो लिया था उन्होंने श्राप, तो कुछ ऐसा ही आपका जो टाइम था कि इतने दिन तक आप लोग सेपरेट रहोगे, अपनी अपनी लर्निंग लोगे, तो वो सेपरेशन का की साइकिल, वो टाइम, वो समय चक्र अब कंप्लीट कर रहे हैं आपके गुरुदेव। और अब अब जब आपकी लाइफ में सिर्फ जब यूनियन होगा आपका, तो सिर्फ यूनियन ही नहीं होगा, यूनियन के साथ में बहुत सारे गिफ्ट्स मिलेंगे आपको, बहुत सारी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ मिलेगी आपको। और मटेरियल वर्ल्ड में भी आपको बहुत बहुत ज़्यादा, मैं क्या बोलूँगी, एक लग्जरियस लाइफ आपकी होगी, आपके पास सब कुछ होगा, कोई कमी नहीं होगी मटेरियल वर्ल्ड में भी। और स्पिरिचुअल वर्ल्ड में भी आपको बहुत सारे स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस होना शुरू हो जाएंगे, आपके पर्सन को भी होंगे। तो यहाँ पे गुरुदेव की ब्लेसिंग्स आई हैं, अपने गुरुदेव से कनेक्टेड रहें, आपके गुरुदेव आपको बहुत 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 ब्लेसिंग्स दे रहे हैं।
तो डियर फ्रेंड्स, डियर व्यूअर्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मुझसे अगर बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग, हीलिंग, गाइडेंस के लिए, हॉरोस्कोप दिखाने के लिए, ड्रीम डिकोडिंग के लिए, जिस तरीके की भी आपको हेल्प चाहिए उसके लिए आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा। मैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं हो पाता है कि मैं सबको ज़्यादा टाइम दे सकूँ। मैं टेन मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं दे पाती हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम मुझे कॉल करते हैं, आप प्लीज़, आपको डिटेल बात करनी है, आपको ज़्यादा आप, आपको अगर गाइडेंस चाहिए तो आप अपॉइंटमेंट लीजिए, जो कि चार्जेबल होता है। अपॉइंटमेंट लेके आप पेमेंट करके आपको मैं प्रॉपर गाइडेंस दे दूंगी। लेकिन बहुत सारी कॉल्स आती हैं तो मैं यूं ही हर किसी को एक एक घंटा नहीं दे सकती हूँ। मैं मतलब मैं इंसान हूँ, भगवान नहीं हूँ, इतना ज़्यादा टाइम मैं नहीं दे पाती हूँ। अपॉइंटमेंट आप लेते हैं तो मैं शेड्यूल मेंटेन कर लेती हूँ कि हाँ अब मुझे इस पर्सन से बात ही करनी है। तो अगर आपको आधे घंटे या एक घंटे बात करनी है, डिटेल आपको गाइडेंस चाहिए, तो प्लीज़ आप अपॉइंटमेंट लीजिए। और उससे पहले आप मुझे प्लीज़ व्हाट्सअप कीजिए, आपकी कोई प्रॉब्लम है वो भी शेयर कीजिए। मुझे जब टाइम मिलेगा तब मैं आपको आंसर कर दूंगी, मैं व्हाट्सअप पे आपको रिप्लाई कर दूंगी। मैं पाँच या दस मिनट से ज़्यादा बात नहीं कर पाती हूँ अगर आप अपॉइंटमेंट नहीं लेते हैं तो। वो मेरी मजबूरी है क्योंकि दूसरे क्लाइंट भी ऑनलाइन होते हैं, उनको भी नीड होती है। तो प्लीज़ मैं मुझे मुझे विश्वास है आप सब पे, आप मेरी ये प्रॉब्लम समझेंगे। आप प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेके बात कीजिएगा, वो जो कि चार्जेबल है। अदरवाइज़ आपकी कोई प्रॉब्लम है तो या तो कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं कमेंट में मैं रिप्लाई कर देती हूँ, या फिर व्हाट्सअप कीजिएगा। लेकिन बात करने के लिए सॉरी मैं यहाँ बोलूँगी कि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है आप ही लोगों के लिए, आप ही व्यूअर्स के, आप और दूसरे भी भाई बहन होते हैं जिनको गाइडेंस की नीड होती है। तो अगर मैं ऐसे ही एक एक घंटे बात करूँगी तो जो बहुत ज़्यादा नीडी है, जिसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो पेमेंट कर रहा है, जो अपॉइंटमेंट ले रहा है, उसको टाइम देना मुझे मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको अगर ज़्यादा बात करनी है, डिटेल आधा घंटा एक घंटा बात करनी है, आपको गाइडेंस चाहिए अगर, तो प्लीज़ आप अपॉइंटमेंट लेके, जो कि चार्जेबल है, आप बात कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप कमेंट कर सकते हैं और व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। God bless you.